आपने आज तक जिस भी प्रकार से अपने संपत्ति का बंटवारा किया है, लेकिन अब आपको जो है इस प्रकार से पंचनामा बना लेना है। नहीं बनाए हैं तो अब बना लीजिए, पहले समझ लीजिए उसके बाद बना लीजिए। क्यों जरूरी है? पुराना अगर किसी प्रकार का पंचनामा है, पुराना जो जमीन का अगर किसी प्रकार का बंटवारा है, उसका मान्यता जो है समझ लीजिए खत्म हो गया। कहेंगे एक बार बंटवारा किए और मान्यता खत्म। देखें, कोई भी दस्तावेज जो है सिर्फ एक कागज पे आप लिखा हुआ दस्तावेज लेकर आते हैं और उसमें जो है आप अपना दावा पेश कर लेंगे तो उसका मान्यता नहीं होगा। अब मान्यता जो है कब होगा कब नहीं होगा ये भी एक कंडीशन है। कुछ ऐसे कंडीशन हैं जहां पर जो है अगर आपका पुराना पंचनामा है, पुराना जो पंचनामा है नामा है वो कोर्ट में मान्य होगा, कोर्ट में मान्य होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो पुराना पंचनामा है वो ये भी है कि कोर्ट में मान्य नहीं है। अब आप कहेंगे आप दोनों बात बोल रहे हैं, मान्य नहीं है तो आखिर कौन सा बात सही है? तो दोनों बात सही है, लेकिन आपको समझना पड़ेगा, उस प्रक्रिया को समझना पड़ेगा कि कब पुराना पंचनामा मान्य होगा और कब पुराना पंचनामा जो है वो मान्य नहीं होगा। तो आप ये दस्तावेज को देख रहे हैं, ये पहले एक व्यक्ति के नाम था, इसका नाम जो है यहाँ पर मान लेते हैं उचित सिंह है, ठीक है, ये उचित सिंह के नाम से ये जो दस्तावेज है, लेकिन इनके तीन उत्तराधिकारी हैं। ये तीनों उत्तराधिकारी जो हैं, अब ये अगर बात करें वो अपनी संपत्ति का पंचनामा अलग अलग करना चाहते हैं। एक का नाम जो है वो प्रकाश है, है ना, एक का नाम जो है एक तरह से राजू है, और एक का नाम यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये गणन है। तो अब मान लेते हैं प्रकाश, राजू, गणन, ये सभी जो है अपने भाई हैं और अलग अलग पंचनामा बनवाना चाहते हैं। इनका पुराना पंचनामा कोर्ट में मान्य होगा या नहीं होगा तो मैं आपको बता दूं, इन्होंने अपनी संपत्ति का जो एक भाई हैं प्रकाश हैं, ठीक है, प्रकाश हैं, राजू है, राजू है और साथ में गणन है, गणन है। ये तीनों भाई जो आप देख रहे हैं ये बहुत साल पहले एक पुराना पंचनामा बनाते हैं, मौखिक तौर पे बनाते हैं, जमीन को अलग अलग कर लेते हैं, इनकी जमीन ये अलग अलग है, पुराना पंचनामा का कागज तैयार करते हैं और उसके आधार पर जो है आ, लेकिन यहाँ पर बात करें उसके आधार पर दाखिल खारिज जो है, दाखिल खारिज नहीं करवाते हैं। तो अगर उस दाखिल खारिज नहीं करवाएंगे, तो इसका मतलब ये हुआ कि मौखिक बंटवारा तो हुआ, लेकिन बंटवारा को कानून के नजर में एक्सेप्ट नहीं किया गया, मतलब कानूनी तौर पर अपने दस्तावेज को अलग अलग नहीं किए गए। तो आज आप इतने साल के बाद पंचनामा लेकर जाएंगे कि मेरा बंटवारा ऐसे हुआ है, तो आप तो दाखिल उसको माने ही नहीं, उसको एक्सेप्ट किए ही नहीं, आज तक उसके आधार पर दाखिल खारिज क्यों नहीं कराए? नहीं कराए तो आज कोर्ट में उसका मान्यता नहीं है, नहीं होने वाला है मान्यता, नहीं मिलेगा। कैसे मिलेगा? आपका दस्तावेज आप एक लिखित तौर पे ले जाते हैं, उसको आधार मानते हुए ठीक है सबूत के तौर पे पेश कर सकते हैं आप, हो सकता है कि आपके पक्ष में फैसला भी हो जाए, ये कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वहां पर ये अनरजिस्टर्ड दस्तावेज है, इसका कोई मान्यता नहीं है। प्रकाश राजू गणन ने जो पंचनामा पहले बनाया उसको जो है एक तरह से उसके हिसाब से दाखिल खारिज करा लिया, उसी समय करा लिया, सभी का अलग अलग है, दाखिल खारिज हो गया सभी का अलग अलग, तो सभी का अलग अलग अगर हो गया तो अलग अलग नाम से जो है अब लगान भी जा रहा है, है ना, लगान रसीद जो है अलग अलग नाम से कट रहा है। तो अगर लग, लगान रसीद अलग अलग नाम से कटने लगा सभी का, तो मैं आपको बता दूं, और ये बात आप जो है अच्छे से समझ लीजिए और जान लीजिए कि इसमें क्या होने वाला है कि ये कभी भी अगर पंचनामा लेकर जाएगा और दिखाएगा कि हम आज से 40 साल पहले जो है अपनी संपत्ति को अलग अलग किए हैं और हम हम लोग सभी भाई अलग अलग लगान रसीद भी दे रहे हैं, और आज एक भाई जो है दावा पेश कर रहा है जो कि गलत है, जो कि सही नहीं है। तो इसलिए आप समझ गए होंगे कब पुराना पंचनामा मान्य होगा कोर्ट में और कब नहीं होगा। कब जो है आप अपने जो है बोल सकते हैं कि नहीं पुराना पंचनामा जो है और उसको मानना पड़ेगा, लेकिन कब नहीं होगा ये आप समझ गए होंगे। अब हम आपको बता दे रहे हैं कि आखिर अभी आपको वर्तमान में करना क्या है। देखिए बा अभी वर्तमान में अगर आपको अपनी हिस्सेदारी जो है प्रकाश, राजू और गणन जो है अपनी हिस्सेदारी को अगर अलग अलग करेंगे, उचित सिंह के नाम से ये मान लेते हैं सारी प्रॉपर्टी है, तो अब ये क्या करेंगे कि आप जो है तीन अपना डीड जो है अलग अलग भाइयों का बनवा लेंगे और इसमें सभी का जो शेयर है, मान लेते हैं कि इसमें गणन का जो है यहाँ पर है ना, गणन हो गया, राजू हो गया और साथ में प्रकाश है, तो सभी का जो शेयर है इसको मेंशन कर देंगे, इसमें दर्ज करवा देंगे। अब ये सारा स्टाम्प पर है, अब इसमें सभी लोग सिग्नेचर एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे और साथ में जो है जो ग्राम पंचायत के सदस्य हैं, है ना, ग्राम पंचायत पंचायत के जो भी सदस्य हैं, सरपंच हैं, है ना, पंच हैं, तो उन सभी से आप क्या करेंगे, इस पे सिग्नेचर ले लेंगे, हस्ताक्षर ले लेंगे, मतलब कि ये सभी लोग जो है इस बात को सपोर्ट करते हैं। उसके साथ साथ सभी का एक जो है एक तरह से जमीन किधर किसका हुआ, तो जमीन को आपने मेजर कराया, जमीन का आपने मापी कराया, उसका एक रिपोर्ट भी आपको अपने अमीन से तैयार करवा लेना है कि किसके हक में किसके हिस्से में कौन सा प्लॉट प्राप्त हुआ है। ये सभी दस्तावेज को मेंशन करने के साथ आपको अपना एक वंशावली बनवाना होगा। वंशावली इसलिए कि उचित सिंह के कितने उत्तराधिकारी हैं ये बात स्पष्ट हो सके। अब उचित सिंह के ऐसा तो नहीं कोई चार उत्तराधिकारी है, है और तीन उत्तराधिकारी का ही नाम दर्ज किया गया है। कल अगर भविष्य में ठीक है आप म्यूटेशन करा भी लिए तो आप पर तो धोखा धोखाधड़ी करने का मुकदमा दर्ज होगा, और आप पर अगर धोखाधड़ी करने का मुकदमा मुकदमा दर्ज हो गया तो फिर आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। तो ये सभी दस्तावेज अगर आप तैयार कर लेंगे तो इसके बाद क्या होता है कि राज्य सरकार के द्वारा जो है, है ना, राज्य सरकार के द्वारा ऑनलाइन पोर्टल तैयार किया गया है, है ना। ऑनलाइन पोर्टल में आपको अप्लाई करने के लिए दिया गया है, आप अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद जब आपकी बारी आएगी, अप्लाई कर देंगे तो ऐसा नहीं कि अभी अप्लाई करेंगे अभी सारा कुछ हो जाएगा। आपका दस्तावेज देखा जाएगा, वेरीफाई किया जाएगा, जांच में भेजा जाएगा और सारे सिचुएशन, सारे तथ्य को देखा जाएगा। सभी सिचुएशन, सभी, सभी तथ्य देखने के बाद लगेगा कि नहीं कोई दिक्कत नहीं है, उचित सिंह के ये सभी प्रकाश राजू गणन जो है उत्तराधिकारी हैं और सभी अपना संपत्ति अलग अलग कर रहे हैं, बांट रहे हैं। तो इसके बाद ये जो बंटवारा हो गया तो भविष्य में जो है दूसरे के हिस्से पर आप लालच नहीं कर सकते हैं। आज बहुत सारे ऐसे मामले हैं, बहुत सारे ऐसे मामले जो कोर्ट में लंबित हैं, कोर्ट में विवाद चल रहा है। विवाद किस लिए चल रहा है पता है? हिस्से को लेकर। उनको लगता है कि इसमें उनको हिस्सा मिला ही नहीं है, उनको लगता है कि इसमें उस व्यक्ति का हक होना चाहिए। कोई हक की सही लड़ाई लड़ रहा है, कोई हक की जो है एक तरह से अपना शक, शक की हालत में, मतलब उनको लगता है कि इसमें मेरा हक होना चाहिए, उसके लिए भी लड़ाई लड़ रहा है। कई लोग ऐसे हैं कि उनके पूर्वज उनके हिस्से की संपत्ति को बेच चुके हैं, लेकिन फिर अब वो जो है दूसरे की संपत्ति पे अपना एक तरह से हक जमाने का प्रयास कर रहा है। तो इस प्रकार की लड़ाई है, और इस प्रकार की लड़ाई जो है ना हो और इस प्रकार का समस्या आपके और आपके जो उत्तराधिकारी हैं उनको कभी उत्पन्न ना हो, इसके लिए ये प्रक्रिया किया जाता है कि इस प्रकार से जमीन का पंचनामा बना लें ताकि भविष्य में जो है आने वाले पीढ़ी को खास करके हिस्सेदारी को लेकर कोई भी समस्या उत्पन्न नहीं हो कि आपको कितना मिला और हमको कितना मिला। नहीं तो आज जो सबसे बड़ा समस्या है, खास करके अगर मामले कोर्ट में भी आप देखेंगे तो सबसे अधिकांश जो मामले हैं वो जमीन में अपने ही परिवार के लोग जो हैं वो हिस्सेदारी को लेकर किए हुए हैं, है ना, कि उनकी हिस्सेदारी जो है हक मारा गया, उनको शेयर नहीं दिया गया, उनको हक नहीं दिया गया। तो ये तमाम मामले को अगर देखा जाए तो हिस्सेदारी को लेकर है। तो लेकिन अगर ये दस्तावेज आपका एक बार तैयार हो जाता है और इसके साथ साथ आप जो है राज्य सरकार का पोर्टल पर अप्लाई करके लगान रसीद के लिए यानी दाखिल खारिज प्रक्रिया भी कर लेते हैं तो आपको भविष्य में फिर कभी दिक्कत नहीं होगा। जब भी दिक्कत होगा तो आप कहेंगे कि सारी सहमति से जमीन का बंटवारा हुआ और उस हिसाब से दाखिल खारिज भी हो गया। अब जो मेरा भाई है वो एक तरह से लालच करने का प्रयास कर रहा है और ये सोच रहा है कि अब जो है एक तरह से लालच कर हम संपत्ति को हासिल कर लें। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो से वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।